हेलो फ्रेंड्स, हमारा चल रहा था यूनिट सेकंड का चैप्टर नंबर फाइव वंशागति मेंडलीय आधार। ये क्लास ट्वेल्थ का है, मेंडलीय बेसिस ऑफ इनहेरिटेंस। ओके, अगर हम सीक्वेंस से चल रहे हैं तो ये आपका चैप्टर फाइव कहलाएगा, लेकिन अगर आप यूनिट सेकंड में देखो तो उसके हिसाब से चैप्टर नंबर यूनिट सेकंड का फर्स्ट है, लेकिन हम सीक्वेंस से चल रहे हैं तो ये चैप्टर फाइव कहलाएगा, वंशागति मेंडलीय आधार, Mendelian basis of inheritance. Last video में मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन समझाई थी, उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी। जो आज का हमारा टॉपिक है ये है Mendelism, Mendelism या फिर मेण्डलवाद, ये इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। मेण्डलवाद ये आ जाता है कभी-कभी तीन मार्क्स तीन नंबर में कि मेण्डलवाद क्या था या फिर क्या होता है, ठीक है। तो हम समझते हैं अब। मेंडल ने अपने प्रयोग, प्रयोग मतलब एक्सपेरिमेंट कह सकते हैं आप, कि मेंडल ने अपने प्रयोग गार्डन पी, गार्डन पी मतलब मटर, बाग का मटर होता है, ठीक है, गार्डन पी, और इसका नाम होता है जो मटर है इसका वैज्ञानिक नाम या फिर साइंटिफिक नेम होता है पाइसम सटाइवम। पाइसम सटाइवम ये आपको लिख के आना है जिससे आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और शॉर्ट क्वेश्चन में भी आ सकता है कि मटर का साइंटिफिक नेम लिखिए, तो क्या है, Pisum sativum. Okay, Pisum sativum पर किए। मेंडल का जन्म बाईस जुलाई 1822 को हुआ था, ठीक है। मेंडल ने अपने प्रयोग किस पे किए थे, गार्डन पी मतलब मटर के पौधे पे किए। मटर को साइंटिफिक नेम क्या है, पाइसम सटाइवम पर किए, ठीक है। मेंडल का जन्म क्या कब हुआ, 22 जुलाई 1822 को ऑस्ट्रियन के ब्रून शहर में हुआ था। ऑस्ट्रियन एक जगह है, A U S T R I A N के Brunn, B R U double N शहर में हुआ था। शिक्षा पूरी करने के बाद ये गिरजाघर चर्च के पादरी हो गए, ठीक है। तो इन्होंने जब इनकी स्टडी कंप्लीट हो गई तो एक गिरजाघर चर्च है वहाँ पे ये पादरी हो गए। चर्च में पंडित वगैरह नहीं होते हैं, वहाँ के जो पंडित होते हैं उन्हें पादरी बोला जाता है, ठीक है। तो वहाँ के पादरी हो गए। यही उन्होंने 1857 से 1865 तक मटर के पौधे पर प्रयोग किए। ये भी आपको अंडरलाइन करके लाना है। आप देखो इनकी जब स्टडी कंप्लीट हो गई तो ये गिरजाघर चर्च में पादरी हो गए और यहाँ पर ही, कहाँ पे, गिरजाघर चर्च में ही इन्होंने अट्ठारह सौ फिफ्टी सेवन, एटीन फिफ्टी सेवन से 1865 तक प्रयोग करते रहे। किस पे करते रहे, मटर के पौधे पे। ये बहुत पूछा जाता है शॉर्ट क्वेश्चन की मेंडल ने अपने जो प्रयोग किए थे वो किस पे किए थे, तो मटर के पौधे पर या फिर जिसे बोलते हैं पाइसम सटाइवम।
इन प्रयोगों के निष्कर्ष से ब्रून सिटी की पत्रिका नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में प्रकाशित कराए, लेकिन इन कार्य के लिए इन्हें इन्हें कोई महत्व नहीं मिला। जो इन्होंने प्रयोग करे थे, उन्होंने क्या किया, जो प्रयोग से जो भी निष्कर्ष निकले उन्होंने वो ब्रून सिटी की एक पत्रिका होती है जिस पत्रिका का नाम है नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, उसमें प्रकाशित कराए। जो उनके प्रयोग थे उन्होंने इस पत्रिका में प्रकाशित कराए या फिर छपवाए कह सकते हैं, लेकिन इस कार्य के लिए इन्हें कोई महत्व नहीं मिला, मतलब इन्हें किसी ने भी अप्रिशिएट नहीं किया, कोई महत्व नहीं मिला। 1884 में इनकी डेथ हो गई। ठीक है, जो मेंडल थे इनकी डेथ हो गई 1884 में, और मृत्यु के 16 बाद 16 ईयर्स या फिर 16 ईयर्स बाद सन 1900 में तीन वैज्ञानिक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो तीन वैज्ञानिक है, कॉरेंस, डीवेरीज और शेरमैक। कॉरेंस, डीवेरीज और शेरमैक ने वही निष्कर्ष निकाले जो 34 वर्ष पूर्व मेंडल ने बताए थे। अब जो जब इनकी डेथ हो गई मेंडल की, तो उसके 16 साल बाद क्या हुआ, तीन वैज्ञानिक आए, कॉरेंस, डीवेरीज एंड शेरमैक। तो इन्होंने भी मटर के पौधे पे ही करे प्रयोग अपने, और सेम वही निष्कर्ष निकले जो मेंडल ने निकाले थे, चौंतीस वर्ष पूर्व मेंडल ने बताए थे। इस प्रकार मेंडल के नियम की पुनः खोज हुई और मेंडल को प्रसिद्धि मिली। जब देखो रीस्टडी हुई, अब देखो मेंडल ने भी मटर के पौधे पे किया और इन तीनों वैज्ञानिक ने भी मटर के पौधे पर ही प्रयोग किया, तो जो सेम निष्कर्ष निकले तो सबने कहा कि ये तो वही निष्कर्ष निकले हैं जो मेंडल ने करे हैं, मेंडल के निष्कर्ष थे। तो इसके बाद उन्हें जिस टाइम उनकी पत्रिका में छपा उस टाइम तो उन्हें प्रसिद्धि नहीं मिली, किसी ने अप्रिशिएट नहीं किया। लेकिन जब इन तीनों ने दोबारा से रीस्टडी करी जो उन्होंने प्रयोग किए थे, तो फिर से वही निष्कर्ष निकले, तब जाके मेंडल को क्या मिली, प्रसिद्धि मिली। ठीक है, तो मैं आपको एक बार और समझा देती हूँ कि इसमें से देखो बहुत शॉर्ट नोट बन रहे हैं कि मेंडल ने अपने प्रयोग किस पे किए, गार्डन पी, मटर के पौधे पे किए, जिसका मटर का साइंटिफिक नेम पूछ सकते हैं वन मार्क्स में, पाइसम सटाइवम। मेंडल का जन्म कब हुआ, 22 जुलाई 1822 को। कहाँ हुआ था, ऑस्ट्रियन के ब्रून शहर में। ठीक है, और स्टडी पूरी करने के बाद ही कहाँ चले गए थे, गिरजाघर चर्च में पादरी हो गए। और वहीं पर इन्होंने क्या किया, ये सन आपको सारे याद रखने हैं, 1857 से 1865 तक मटर के पौधे पर ये प्रयोग करते रहे। जब इन्होंने निष्कर्ष निकाले तो ब्रून सिटी में कोई पत्रिका छपती होगी जिसका नाम था नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी, इन्होंने वहां पर प्रकाशित कराए अपने जो प्रयोग थे, पर इसके लिए इन्हें कुछ भी महत्व नहीं मिला। फिर इनकी क्या हो गई, डेथ हो गई। लेकिन इनकी डेथ के, के 16 साल बाद तीन वैज्ञानिक और आए, कॉरेंस, डीवेरीज और शेरमेक। इन्होंने जब इन्होंने भी मटर इन्होंने मटर के पौधे पर ही प्रयोग किया, तो सेम वही निष्कर्ष निकले जो मेंडल ने निकाले थे।
जब जो देखो लिखा है कि जो चौंतीस वर्ष पूर्व मेंडल ने बताए थे, तो इस प्रकार मेंडल के जो नियम थे उनकी पुनः खोज हुई। इनकी अब ये पूछ सकते हैं कि इस मेंडल के नियम की पुनः खोज किसने की थी, तो आपको ये तीन वैज्ञानिक के नाम याद रखना है, कॉरेंस, डीवेरीज और शेरमेक ने की। और फिर मेंडल को प्रसिद्धि मिली। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching.